Amblyopia या LAZY EYE क्या होता है और इसके LATEST ट्रीटमेंट क्या है। सो, नमस्ते, मैं हूं Dr Trushaa Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou। तो आ, कई बार ऐसा होता है कि आ, एक आँख पता नहीं चलता है बच्चों को और उनको एक आँख से कम दिख रहा होता है एंड जब आप चेकअप के लिए जाते हैं तो पता चलता है, ये चीज़ डायग्नोस होती है कि उनको एक आंख से कम दिखता है, क्योंकि दूसरी आंख से अच्छा दिख रहा होता है तो वो इस चीज़ को बता नहीं पाते हैं। यदि इसको सही समय पे उसका हमने ट्रीटमेंट नहीं करा तो धीरे धीरे वो आँख लेज़ी होती चली जाती है। आ, कहने का मतलब है कि वो आँख से फिर जो हम ऑब्जेक्ट देख रहे हैं वो उतना क्लियर इमेज नहीं बनती है, तो ब्रेन भी उस आँख को यूज़ करना कम कर देता है और धीरे धीरे ब्रेन से उस आँख का जो कनेक्शन है वो वीक होता चला जाता है। तो एटीन टू ट्वेंटी ईयर्स की एज होती है, अगर हम तब तक कोई भी ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो वो आँख फिर हमेशा के लिए वीक हो जाती है as compare to the other eye. And उसके बाद हम अगर कोई ट्रीटमेंट्स करते हैं तो वो इतने इफ़ेक्टिव नहीं होते हैं। तो इसी को LAZY EYE कहते हैं या amblyopia कहते हैं। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो कॉमन कारण होता है amblyopia का वो होता है चश्मे का नंबर। तो कई बार बच्चों को एक आँख में चश्मे का नंबर होता है और एक आँख में नहीं होता है, तो यदि वो चश्मे का नंबर नहीं पहनते हैं उस आँख में तो धीरे धीरे वो आँख लेज़ी होने लग जाती है। आ, कहने का मतलब ये है कि लेज़ी ने LAZY EYE के क्या सिम्टम्स होते हैं। LAZY EYE में ये होता है कि यदि उसमें कोई चश्मे का नंबर है तो वो चश्मे का नंबर पूरा लगा के भी उनको लास्ट लाइन या सिक्स सिक्स विजन उनका नहीं होता है। सेकेंडली, जो आंख लेज़ी है उसमें थोड़ा सा स्क्विंट आने लग जाता है और वो आंख अंदर या बाहर की तरफ होने लग जाती है और बच्चा उस आंख से कोई भी टारगेट को फिक्सेट नहीं करता है। कभी भी कोई काम कंसंट्रेशन का कर रहा हो, जैसे टीवी देख रहा हो या कुछ पढ़ाई कर रहा हो, तो एक आंख धीरे धीरे बाहर की तरफ शिफ्ट हो जाती है। तो ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं वो LAZY EYE के होते हैं। तो यदि ऐसा कोई भी आपको अपने बच्चे में लगता है कि आँख में कोई तिरछापन आ रहा है या आँख से कम दिख रहा है, तो सबसे पहले तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें, उनकी आँख का पूरा चेकअप कराएं और फिर ये जानें कि कोई चश्मे का नंबर तो नहीं है। आ, यदि उनको कोई चश्मे का नंबर है तो आप प्लीज़ उनको चश्मे का चश्मा कंटिन्यूअस पहनाएं। पहले के पहले हमारे पास एक पैचिंग करके एक ट्रीटमेंट होता था LAZY EYE के लिए, जिसमें हम आ, जो बच्चे की नॉर्मल आँख होती थी उसको दिन में चार घंटा पैच करते थे, जिससे कि वो दूसरी वीकर आई से सारे काम करे और वो उस आई को ज़्यादा यूज़ करे। बट जब आई थोड़ी ज़्यादा वीक होती है तो बच्चे ये पैचिंग को रेजिस्ट करते हैं और पैचिंग नहीं कर पाते हैं डेली करना। और इसकी वजह से क्योंकि वो रोज़ रोज़ कंटिन्यूस पैचिंग नहीं हो पाती है तो वो आई उतनी स्ट्रॉन्ग भी नहीं हो पाती और वीक रह जाती है। तो अभी हमारे पास एक बहुत अच्छा LATEST ट्रीटमेंट अवेलेबल है AMBLYOPIA को मैनेज करने के लिए या LAZY EYE को मैनेज करने के लिए, जिसका नाम है vision therapy. Vision therapy basically कुछ कंप्यूटर बेस्ड गेम्स होते हैं एंड uh, बच्चे को हम कुछ रेड ग्रीन स्पेशल ग्लासेस पहना के वो गेम्स खेलने को कहते हैं। वो गेम्स बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं, बहुत इंटरेक्टिव होते हैं और दो से तीन, दो साल के बच्चे, तीन साल के बच्चे भी उन गेम्स को आराम से खेल सकते हैं एंड बहुत मज़ा आता है उनको खेलने में। दिन में उनको पंद्रह से तीस मिनट तक वो करना होता है, पंद्रह से तीस मिनट तक वो गेम्स खेलने होते हैं और आप अपने घर पे ही ये थेरेपी कर सकते हैं एंड आपका बच्चा आपको खुद बोलेगा कि हमको ये थेरेपी करना है बिकॉज उसको इतना मज़ा आता है, every day it's a new game. And ये विजन थेरेपी करने से स्लोली स्लोली इस देखा गया है कि जो LAZY EYE है वो बहुत बेटर हो जाता है, क्योंकि वो बिना आँख को पैच करे इस तरीके से इमेजेस प्रोजेक्ट करता है कि जो वीक आई है वो काम करके और वो स्ट्रांग हो और वो उससे वो बच्चा गेम्स खेले। तो बच्चे को इंटरेस्ट बना रहता है, वो फोकस से करता है। तो धीरे धीरे देखा गया है कि काफ़ी सारे बच्चों का LAZY EYE इससे ट्रीट हो गया है एंड प्रेजेंट डेट में ये सबसे इफ़ेक्टिव तरीका है LAZY EYE को ट्रीट करने का। तो प्लीज़ आप इसके बारे में और डिस्कस करें अपने डॉक्टर से यदि आपके बच्चे को भी LAZY EYE है एंड इसके बारे में जानकारी हासिल करें and it is a very effective treatment. Thank you.